Freegardening series के पार्ट सेवन में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Indianterracegardeningart, मैं ममता बाजपेयी। हम छः एपिसोड बना चुके हैं और जिसमें हम स्टेप बाय स्टेप बागवानी सीख रहे हैं। हमें कोई भी चीज़ ए बी सी डी से ही शुरू करना चाहिए, तभी हम जेड तक आसानी से पहुंच सकेंगे। तो उसी क्रम में आज के वीडियो का विषय है कि यदि आप बिगनर हैं तो आपको किस मौसम में बागवानी शुरू करना चाहिए। अभी जबकि आपको आता नहीं है, आप सीख रहे हैं, तो सबसे अच्छा मौसम है monsoon का, बरसात का। जून, जुलाई, अगस्त। जून यानी कि जब बरसात के छींटे पड़ने लगे तब, उसके पहले जब तक गर्मी है तब तक नहीं। तो जून, जुलाई, अगस्त से यदि आप शुरू करेंगे तो आपके लिए बागवानी सीखना आसान हो जाएगा, क्योंकि ये जो मौसम होता है ये नेचुरली गार्डनिंग को या ग्रीनरी को सपोर्ट करता है। इस मौसम में यदि आपसे कोई गलती होती भी है तो प्रकृति उसको नज़रअंदाज करके पौधे को इतना सहारा देती है कि सब्जियां अपने आप हो जाती हैं। और जब आप पहली बार सक्सेस होते हैं तो आपका मनोबल बढ़ता है। तो मेरी राय यही है, ये मैंने इसलिए कहा क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो गर्मी में शुरू कर देते हैं। मार्च अप्रैल में जिन्होंने शुरू किया या मई जून में बो दिया, और कुछ लोगों को बिल्कुल पता नहीं होता, उनका जिस दिन वो कोई वीडियो देखते हैं और उसी दिन वो सीड सोइंग कर देते हैं और उन्हें जानकारी नहीं होती कि पौधे का आ, हर पौधे का अपना एक स्वभाव होता है, उसको एक टेम्परेचर चाहिए होता है जिस टेम्परेचर पर वह बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। तो धीरे धीरे हम ये भी सीखेंगे कि किस सब्जी को कितना टेम्परेचर चाहिए, कब बोना चाहिए। लेकिन एक मोटा ये एक टिप है, मोटी मोटी बात है कि आप जब भी अपने छत पर बागवानी शुरू कर रहे हैं या बैकयार्ड में आप ज़मीन में बागवानी शुरू कर रहे हैं, बरसात से शुरू कीजिए। अब बात आती है कि बरसात में किस महीने से, तो हम जून से इसकी शुरुआत करते हैं और इसको हम अगस्त तक सीड सोइंग करते हैं। लेकिन हम मई के आखिरी सप्ताह से मिट्टी बनाना और जून के 15 जून तक हम मिट्टी बनाने का पूरा काम कर सकते हैं। हालांकि इस साल monsoon थोड़ा सा जल्दी आ गया है, तो हमारी कोशिश ये होना चाहिए कि बरसात के छींटे पड़ें उसके पहले हमें मिट्टी बना लेना चाहिए। आप मेरे पूरे एपिसोड देख लेना, शुरू के 4 एपिसोड सिर्फ मिट्टी पर ही हैं। मिट्टी कैसे बनाना है, और मिट्टी ज़मीन की बागवानी की आत्मा होती है। यदि आपने मिट्टी अच्छी बना ली तो लगभग सभी समस्याओं का हल पूरा हो जाता है। तो इसलिए आप शुरू के एपिसोड ज़रूर देख लें और मिट्टी पर खूब काम करें। उसके बाद जून जुलाई अगर आ जाती है तो हम सीड पर बात करते हैं। तो जिस तरह आप बिगिनर हैं और आपके लिए मैं मौसम सुटेबल बता रही हूँ कि बरसात से आप शुरुआत करें, ऐसे ही मैं कुछ पौधे भी बताऊंगी आपको कि होता क्या है कि हम कठिन से कठिन पौधों को पौधों से शुरुआत कर देते हैं। हम कहीं शिमला मिर्च उगी हुई मार्केट से लाकर देख रहे हैं तो हमें लगता है शिमला मिर्च घर पे उगा लें। तो जो सब्जियां जो लेस केयर मांगती हैं, जो इजीली ग्रो हो जाती हैं, हमें उनसे शुरुआत करना चाहिए। तो बरसात में उगाने के लिए सबसे पहले जो सब्जियां हैं वो बेल वर्गीय सब्जियां हैं। इनमें नाम आता है लौकी, तोरी, नेनुआ भी कहते हैं इसे, गिलकी, करेला और भिंडी, बैगन। मैं बस ज़्यादा सब्जियों के आपको नाम नहीं बता रही हूँ। आप बिगिनर हैं तो आप ये बेल वर्गीय सब्जियाँ लगा लें, लौकी, तोरी, करेला लगा लें और भिंडी लगा लें, बैगन लगा लें। यदि आपको लगता है कि नहीं आपके पास जगह ज़्यादा है तो आप मिर्च भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मिर्च में भी थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर चाहिए होती है, कुछ जानकारी चाहिए होती है, नहीं तो उसके फूल झड़ जाते हैं या उसमें कुकरा रोग आ जाता है। तो आप मिर्च इस साल छोड़ भी दें या छोड़ नहीं छोड़ रहे हैं, लगा रहे हैं, तो आप फिर उसके लिए सीखें। ये चार पांच सब्जियां हैं जैसे लौकी, तोरई, कद्दू, बैगन, भिंडी और करेला, ये आसानी से हो जाती हैं, इनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। बैगन की हम घर पर देखिए पौध उगा लेते हैं इस तरह। और अगर आप बिगनर हैं, आपको पौध उगाना नहीं आता तो किसी नर्सरी में पता करें, आजकल सब जगह तैयार पौध भी मिल जाती है और कुछ नर्सरीज ऐसी भी होती हैं, आप बिगिनर हैं तो शायद आपको जानकारी नहीं होगी, वरना कुछ ऐसी भी गवर्नमेंट की नर्सरीज होती हैं जो पौध बनाकर किसानों को सप्लाई करती हैं। अगर आप गूगल करके देखेंगे तो आपके शहर में भी कहीं ना कहीं होगी, यदि नहीं है तो फिर आप पौध बनाना सीखें। और मैंने वैसे अभी पिछले एपिसोड में ही कैसे सीड सोइंग करते हैं ये बताया है और समय समय पर मैं भी बताती रहूँगी। तो घर पे चलिए आप पौध पौध बना सकते हैं। बाकी लौकी तोरई के तो बीज आप घर पे भी बना सकते हैं, नहीं तो आप चलिए हाइब्रिड के ख़रीद लाइए और उनको बीजों को ख़रीद के आप डायरेक्ट सीड सोइंग भी कर सकते हैं। और कैसे करना है इसके लिए मैं हुई ना तो आप मेरे सारे एपिसोड देखेंगे, मैं सब कुछ बता रही हूँ। अब बात आ जाती है कुछ एक्सपेक्टेशन की, हमसे क्या-क्या गलतियाँ होती हैं। जो नए लोग होते हैं इनसे जो गलतियाँ होती हैं उनको आप गौर से देखें, वीडियो अंत तक देखें। मैं बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा कर रही हूँ। एक तो क्या होता है कि बहुत आ, मतलब हम बेसब्रे होते हैं, समय से पहले बुआई कर देते हैं, इंतज़ार नहीं करते। फिर हम रोज़ सब्जी को ये देखते हैं कि जल्दी ग्रो नहीं हो रही, जल्दी ग्रो नहीं हो रही। वो आपने कहावत सुनी है ना कि धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घना ऋतु आए फल होए। जब ऋतु आती है, आप आपकी अरबी में टोकरी रखी हो वो खुद अंकुरित हो जाती हैं। बीज आप समय से पहले डाल देंगे तो वो गर्मी में भभक के ख़त्म हो जाएगा, यदि गर्मी है वो नहीं उगेगा। तो आप बिल्कुल सही समय, सही समय मतलब बरसात आ जाए, monsoon आ जाए, तब आप बेल वर्गीय सब्जियों के बीज डालिए।
बीज डालने के लिए आप एक अच्छी मिट्टी बनाइए, उसे पैकेट में डालिए और सब्र रखिए, जल्दी ग्रोथ होगी नहीं, जिसका जो जीवन चक्र है, जैसी ग्रोथ है वैसे ही होगा। मिट्टी अच्छी नहीं बनाएंगे तो ग्रोथ कहाँ से अच्छी होगी। पॉट का साइज छोटा सा ले लेते हैं। अक्सर मैंने देखा जो नए होते हैं, तो ये कुछ बिल्कुल ख़ास टिप्स हैं। मिट्टी बहुत अच्छी हो जिसमें 40 से 50% गोबर खाद हो, गोबर खाद सड़ी हुई हो, बीज उत्तम क्वालिटी के हों, पॉट जितना आप सोच रहे हैं उससे बड़ा ही हो, जितना पौधे को चाहिए। कोई भी बेल वर्गीय सब्जियां ड्रमों में होती हैं या 24 बाई 24 के जो ग्रो बैग होते हैं, छोटे ग्रो बैग में मत, बिगिनर है तो बिल्कुल मत शुरू कीजिए। हाँ, अगर आपको पहले से अनुभव है तो थोड़े छोटे में आप उगा सकते हैं और उसके लिए कुछ खास केयर होती है, लेकिन मैं बिगिनर के लिए बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप उगाएं। फिर आ जाती है बात कि आपका उग भी गया, आपकी बेल फैल भी गई। पानी ध्यान रखिए, पानी संतुलित, रोज़ पानी रोज़ पानी नहीं देना है, मिट्टी की सतह सूखने दें। और अगर monsoon में ज़्यादा पानी आ रहा है तो मिट्टी ऐसी बनाएं कि गमले में देर तक पानी न रुके, मतलब भुरभुरी। गमले के होल जो है ना वो बहुत क्लियर रखें ताकि अतिरिक्त पानी ना हो, अतिरिक्त खाद भी नहीं कि जल्दी ग्रोथ हो जाएगी। इसलिए हम सारे खाद, हमने लिक्विड भी डाल दिया, हमने बोन मील भी डाल दिया, वर्मी भी, किचन कंपोस्ट भी, गोबर भी। ऐसा नहीं करना है, अपच हो जाएगी पौधे को भी। तो आप वैसे मेरे वीडियो देखते रहें, मैं सब कुछ डिस्कस कर रही हूँ, ऐसा नहीं है तो कोशिश कर रही हूँ मैं। फिर भी आपके अगर कोई क्वेश्चन आते हैं तो मैं उनका भी जवाब दूंगी। तो जो मैंने ये चार पांच सब्जियां बनाई, इनसे शुरू करें, मिट्टी अच्छी बनाएं। अब चलिए कि आपके पौधे बड़े भी हो गए, अब कहाँ आप गलती करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हम ऑर्गेनिक तरीके से कर रहे हैं, कीटनाशक हमारे पास नहीं है, तो ये आप भूल जाइए कि आपको हंड्रेड परसेंट फसल मिलेगी। जब कीट आएंगे तो हम क्या करेंगे? हम तो कीटनाशक यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, हमें तो ऑर्गेनिक सब्जी चाहिए। जैसे कि आज हम आयुर्वेद के लिए इतना प्रचार करते हैं, लेकिन क्या हम एलोपैथी के बिना जीवन चला पाते हैं? नहीं चला पाते ना। हमें पल पल पर एलोपैथी की ज़रूरत पड़ती है। यही हाल पौधों के लिए है। जिस तरह हमारी सेहत के लिए एलोपैथी से आयुर्वेद ज़्यादा अच्छा है, उसी तरह बागवानी के लिए ऑर्गेनिक ज़्यादा अच्छा है बजाय केमिकल के। लेकिन हम टोटली ऑर्गेनिक पे कई बार नहीं हो पाते, और अगर हो पाते तो उसके लिए हमें ख़ास ट्रेनिंग चाहिए। अब आप तो बिगनर हैं, आपके पास कोई ट्रेनिंग नहीं है, तो आप इस बात के लिए तैयार रहिए कि आप अगर हंड्रेड परसेंट की उम्मीद कर रहे हैं तो गलती कर रहे हैं। आपको चालीस परसेंट पचास परसेंट भी फसल मिल जाए तो आप खुद को सफल मानिए। तो बाकी की पचास परसेंट बचाने के लिए क्या करना है कि रोग लगने से पहले, आपको रोग लगने से पहले जितनी भी नीम ऑयल या जो भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड होते हैं वो कलेक्ट करके अपने स्टोर रूम में रखना है।
और कोई भी कीट पतंगा लगने से पहले, जैसे आपने पौध लगा दी तो उस पर राख छिड़कते रहें, उस पर नीम ऑयल छिड़कते रहें, कभी-कभी उस पर छाछ का भी एक बनता है स्प्रे, कभी मैं शेयर करूँगी। छाछ में, छाछ को तांबे के लोटे में भर के कुछ दिन रख के ऊपर छान के, या छाछ में नीम के पत्ते, लहसुन कूट कर, जितने ये हमारे औषधि हैं जिन्हें हम आयुर्वेदिक औषधि कह सकते हैं, इनसे भी बनाते हैं। तो इनके साथ ये कि कूटो पीटो बनाओ छानो, अगर ज़रा भी मोटा रह गया तो स्प्रे गन में फंस जाएगा, उसका निप चोक हो जाएगा। तो आपको मोटे कपड़े से छान के भारी मेहनत करना है और ये हफ्ते दस दिन में बीच बीच में स्प्रे करते रहना है। तो इनकी एक बिटर स्मेल होती है और वो स्मेल कीट पतंगों को दूर रखती है। और मेरा अपना अनुभव है कि सब कुछ स्प्रे करने के बावजूद भी बावजूद भी कीट अटैक होता है, हमारा लॉस होता है। तब कुछ नहीं, हम सब्र करते हैं। जैसे हमने चार लौकी की बेल लगाई है तो चलिए उसमें से दो खराब होंगी तो हमें दो मिल जाएंगी, नहीं तो एक लौकी का तो फल मिलेगा। आधे फल कीट पतंगे के हिस्से आ गए। ऑर्गेनिक खेती में सह अस्तित्व की बात होती है। मिट्टी सबका पेट भरती है, उस सब में हम भी हैं, जानवर भी हैं, कीट पतंगे भी हैं और सूक्ष्म जीव है। सबके हिस्से में खाना आएगा, वो मिट्टी से उगाया हुआ है। यही प्रकृति का नियम है, यही ऑर्गेनिक खेती का नियम है कि छत पर जो आप बागवानी करेंगे उसमें से जो मैं कह रही हूँ आप बैंगन लगाएंगे उसमें कीड़ा भी लगेगा, तो कुछ चार बैंगन अगर कीड़े के हिस्से में गए तो छः बैंगन आपको मिल गए, एक लौकी में कीड़ा लग गया तो दो आपको मिल जाएंगी। ऐसे आपको ये हड़बड़ाना नहीं है और ये इसके लिए तो चिंता करनी नहीं, कीट तो लगेगा ना लगे उसके लिए पहले ही दवाइयाँ स्प्रे करते रहें। उसके लिए कम, मतलब ऐसा नहीं कि ये स्प्रे करने से लगेगा ही नहीं। एक कीट का जीवन काल होता है, वो आया, उसका एक चक्र होता है कि वो 20 से 25 दिन रहेगा या उससे 8 से 5 दिन रहेगा, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, पर उनका जीवन चक्र होता है। तो वो जब अटैक करते हैं तब आप स्प्रे करते रहें तो वो थोड़े कम हुए, फिर वो कम होते हैं, थोड़ा खाते हैं, इस बीच आप फिर स्प्रे करते हैं और तब तक उनका जीवन चक्र अपने आप समाप्त हो जाता है और वो खुद ब खुद मर जाते हैं। और ये भी होता है कि दूसरे कीट पतंगे होते हैं जो एक कीट को दूसरा कीट खाने वाला होता है। तो अगर सब तरह के कीट आपके गार्डन में, और सब तरह के कीट तभी होंगे जब सब तरह के वृक्ष होंगे, तो छत पर, इसी को बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, छत पर विभिन्न प्रकार की सब्जियां लगाएं, विभिन्न प्रकार के फूल पौधे लगाएं, खुशबू वाले पौधे लगाएं और औषधि पौधे लगाएं। छत को भरें पहले और कई तरह के पौधे लगाएं और उसमें कुछ सब्जियां लगाएं। तो जो फूलों को, फूलों पर देखिए पॉलिनेटर अट्रैक्ट होते, अट्रैक्ट होते हैं तो वो पॉलिनेशन कराने में सहायक होते हैं। गेंदा वगैरह के फूल से कीट डिस्ट्रैक्ट होते हैं, औषधीय पौधों से भी कीट डिस्ट्रैक्ट होते हैं। तो सच तो ये है कि कृषि एक विज्ञान है, ये एक एपिसोड या एक लेक्चर में नहीं आ सकता, लेकिन एक बेसिक मैंने आपको एक चीज़ बताई कि ये आपको मानना होगा कि आप जो भी छत पर उगा रहे हैं उसमें कुछ हिस्सा कीट पतंगों का रहेगा।
सब कुछ आपको नहीं मिलने वाला है। तो हम आगे और बात करते रहेंगे। आपकी जो क्वेरी हो वो आप मुझे बताएं और बस फटाफट मेरे बताए अनुसार monsoon के सीजन में आप ये चार पांच सब्जियों से शुरू करेंगे, संग में कुछ फूल पौधे फूल वाले भी लगाएं, मेडिसिनल भी लगा लें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर तो इस सीरीज को इतना करें कि ये सब तक पहुंच जाए तो मेरी मेहनत सफल हो। और मिलते हैं अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। कुछ मुझसे छूट गया हो तो याद दिलाएं। नमस्कार।